हेलो my dear students, चलो हेलो हेलो ओके, चलो आज हमें स्टार्ट क्या करना है, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 12 पॉइंट। ओ यार लाइक तो 5 लोगों ने किया, ऑनलाइन एक भी नहीं दिख रहा अभी तो। या today we start the exercise 12.12, ठीक है, एक्सरसाइज 12.2। ओके डियर, हम लोग क्या स्टार्ट करेंगे, एक्सरसाइज 12.2। या हेलो, अच्छा कल वाले कोई डाउट? कल वाले कोई डाउट है किसी को? हम्म, ये बताओ कल जो कराए थे उसमें कोई डाउट है? या hello hello everyone, hi hello sir please start. या स्टार्ट तो कर दिया बेटा, अब कैसे स्टार्ट करें? या hello hello everyone to you. अब इतना बताओ हमें बस कि कल जो पढ़ाए थे उसमें डाउट है? नो सर, ओके यस। हम किसी ने बताया नहीं आंसर, हमने तुमसे कहा था दो सवाल दिए थे उसको कमेंट करने कहा था आंसर, किसी ने किया नहीं। या हरे हेलो प्रणय, ओके, हमने कह रहे तुमसे दो सवाल कहे थे करने के लिए और कहा था कि आंसर कमेंट कर देना, तुमने करा नहीं। क्यों मानस, मानस मिश्रा, जान जो भी है सबके सब हेलो हाय, ठीक है। क्यों भाई क्या कहते तुमसे कि दो सवाल कर देना, अच्छा शेयर कर देना यार, पहले काम ये कर दो, वीडियो तो लाइक कर ही दिए हो, जितने लोग आए हैं अपने ग्रुप में दोस्तों में सबको शेयर तो कर ही दो। Okay Sagun please share to other, okay बाकी को भी भेज दो। और दूसरी बात तुमने आंसर नहीं दिया, ये गलत बात है। अगर होमवर्क दिया जाए तो होमवर्क करो, अगर होमवर्क दिया जा रहा है तो होमवर्क करना है, है ना। तुम लोग हेलो हाय अपना कर लेना बाद में, पहले बात समझो। अगर तुम्हें होमवर्क दिया जा रहा है तो होमवर्क करना है। आंसर तुम्हें कहा गया था कमेंट सेक्शन पे जाके आंसर लिखना है, तो या यस और नो बताना है कि सर हमने कर लिया। तुम सिंपली यस और नो ही बता पा रहे हो। क्यों मानस, मानस मिश्रा, जानवी, सगुन, एंजल, आस्तिक, तुम बस सिंपली यस और नो नहीं बता पा रहे थे कि तुम्हारा आंसर हुआ। हाँ आस्तिक, स्वास्तिक, हाँ प्रखर, यस प्रखर। तो बताना चाहिए था ना तुम्हें आंसर कि हुआ कि नहीं, तब तो हम आगे जान पाते हैं। ठीक है, तो शेयर वेयर कर दो अपने दोस्तों में, क्योंकि बहुत कम ही लोग ऑनलाइन आए हैं आज तो। सबको ग्रुप में डाल दो जितने भी ग्रुप होंगे तुम्हारे। हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है डियर। ठीक है, तो आज स्टार्ट करना है Exercise 12.2, ये दिख रहा है Exercise 12.2। ठीक, बोर्ड इज विजिबल। ओके, जल्दी से ये बताओ कि बोर्ड सही से दिख रहा है ना। क्वेश्चन नंबर 1 क्या दिया है, 36 x square plus 25 plus sixty x, ठीक है, ये है। ये हेलो प्रिंस, हेलो, ये बताओ ये दिख रहा है ना सही से बोर्ड? हमें सही से नहीं दिख रहा। हाँ जल्दी से बता दो, आवाज़ आ रही है और बोर्ड सही से दिख रहा है तो हम पढ़ना स्टार्ट करें। बस हम स्टार्ट करना चाहते हैं, बहुत हो गया वेट करना यार। 9 वॉचिंग 9 लाइक था, 8 पे 8 हो गया, किसी ने हटा दिया अपना। ओके ठीक है यार, चलो करते हैं। तो ये हमारा सॉल्व करना, तो ये बात समझो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus two A B लिख सकते हो या B square plus two A B. तुम इसको ऐसे भी लिख सकते हो और इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हो। Okay dear, two A B plus B square, तुम दोनों फॉर्म में लिख सकते हो ए प्लस बी का होल स्क्वायर को। ओके, हमें इसे सॉल्व करना है, तो एक बात समझो, 36 किसका स्क्वायर होता है, 6 का। फाइव, ट्वेंटी फाइव किसका स्क्वायर होता है, 5 का। क्या हम यहाँ देखो 60 है, 60 है, 60 को 2 मल्टीप्लाई 6 एक्स मल्टीप्लाई 5 लिख सकते हैं। अच्छा, इसको मल्टीप्लाई कितना आता है, 2 मल्टीप्लाई 6 एक्स मल्टीप्लाई 5, ये कितना आएगा, ये आएगा सिक्सटी एक्स, मतलब सिक्सटी एक्स की जगह पे हम ये ले सकते हैं, ये ले सकते हैं ना। ठीक है, किसी को डाउट यहाँ तक? ओके भाई, बोर्ड एकदम सही से विजिबल है ना, क्योंकि हमें सही से नहीं दिख रहा है हमारा लैपटॉप में। ठीक है ना, ये है। तो एक बात समझो, ये हमारा ए हो गया, ये हमारा बी हो गया, तो ये A square plus B square plus two A B, यही तो फॉर्मूला होता है, A square plus B square plus two plus two A और बी, तो ये ए बी है, तो यानी किसका फॉर्मूला बन गया ये सिक्स एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर, और ये हमारा पहले का आंसर हो गया, ये हमारा हो गया यार फर्स्ट का आंसर। सर 25 सर जैसे 25 को जैसे लिखा है वैसे 60 किसी का स्क्वायर नहीं होता बेटा, 60 is not a square of any number. देखो 60 किसी का भी स्क्वायर नहीं होता है। 25 is square of 5, बस 60 is not a square of any number. Okay, 60 किसी नंबर का भी क्या होता है, स्क्वायर नहीं होता है, तो उसको इस तरह से नहीं ले सकते, उसको हम इसी फॉर्म में लाएँगे टू ए प्लस बी। अच्छा हमें बनाना क्या है, हमें बनाना है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो होल स्क्वायर बनाने के लिए डियर हमें टू ए बी तो चाहिए, टू ए बी तो चाहिए, तो टू ए बी हमें चाहिए, इसलिए इसको two multiply A multiply B लिखे हैं। ओके डियर, चलो ये हमारा पहला हो गया, ये हमारा पहला हो गया। ओके, अब हम दूसरा करते हैं। दूसरा क्या है हमें, ठीक है, देखो ये बात समझो, ये बात हमेशा ध्यान रखना। अब इसमें ध्यान से देखो, ये एस स्क्वायर है, ये एस स्क्वायर है, तो ये तो 8 का एस स्क्वायर होएगा, 8, 64 किसका स्क्वायर होता है, ये स्क्वायर ऑफ 8, तो ये हो गया। प्लस अब हमें देखना है यहाँ टू ए बी वाला टर्म कहाँ है, two A, sir board clear नहीं है, आए? भाई सब तो बोलना है क्लियर है भाई, बोर्ड is not clear, हमें देखने दो क्या समस्या क्या है बोर्ड में, मतलब बहुत ज़्यादा लाइट आ रहा है, क्या समस्या है, क्लियर है ना भाई? आ, प्रिंस, आ, बोर्ड क्लियर है, सॉरी, आ, केपी बोर्ड क्लियर है, तो बोर्ड को थोड़ा तुम एक काम करो, तुम अपना सेटिंग सही करो, या तुम ऐसा मत करा करो बोर्ड क्लियर नहीं है, बाकी सबको क्लियर है ना बोर्ड, ठीक है। बोर्ड अगर क्लियर नहीं होगा तो हमें बताना पड़ेगा तुम्हें, क्योंकि हमारे हिसाब से तो देखा जाए जो भी होगा, ठीक है dear. You have to tell me कि बोर्ड क्लियर है कि नहीं है डियर, ठीक है चलो ठीक है, हम्म, बोर्ड तो क्लियर है, हमें तो सही लग रहा है, कंटिन्यू करें ना, ठीक ठीक ठीक, ओके ओके, चलो कंटिन्यू करते हैं। तो 16 किसी का स्क्वायर नहीं होता है, 16 is an square of any number, it is not a square of any number. तो हम यहाँ क्या लिखते हैं बेटा, यहाँ लिखते हैं 2, अच्छा ए 16 क्या होता है, 2 8 जा प्लस 1 का स्क्वायर, देखो 1 का स्क्वायर 1 ही होता है, 1 का स्क्वायर 1 ही होता है, तो यहाँ लिखिए 1 का square multiply 1 plus 1। देखो तो ये रहा हमारा ए स्क्वायर, ये रहा B square plus two A B, तो ये किसका फॉर्मूला हो गया, एट एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। तो ये हमारा इसका Factorisation हो गया। ओके डियर, ये इसका हमारा क्या हो गया, Factorisation हो गया। हाँ ओके ओके, यहाँ तो कोई डाउट नहीं होगा I think. चलो आगे देखते हैं, इसमें थर्ड, थर्ड देखते हैं।
ओके, थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं। अगर इसकी बात करा जाए तो ये बात समझो, अगर मैं तुम्हें a माइनस बी का होल स्क्वायर लिखने कहूँ तो ये क्या होता है, a square minus two a b plus b square, या इसको तुम लिख सकते हो a square plus b square minus two a b. ये बात ध्यान रखना, स्क्वायर वाला टर्म ये दोनों पॉजिटिव होता है, स्क्वायर वाला टर्म क्या होता है, पॉजिटिव होता है। हाँ सिक्सटीन फोर का स्क्वायर होता है, वेरी गुड है ना सर। सेकंड वंस अगेन, दूसरा दूसरा बता दे। अच्छा इसे देखो, इसे देखो, सेकंड एकदम सेम है, ठीक है, देख के जान जाओगे। अभी इस पर ध्यान दो, अब स्टार्ट करते हैं इसे। तो ये a square plus b square minus two a b, तो कभी भी स्क्वायर टर्म यहाँ नेगेटिव नहीं होता है, ये टू ए बी वाला नेगेटिव होता है, यहाँ नेगेटिव होता है और यहाँ प्लस होता है, इस वाले में प्लस वाले में प्लस होता है, नेगेटिव वाले में माइनस वाले में माइनस होता है, बस इतना अंतर होता है। तो अगर इसको देखिए, ये वन का स्क्वायर है माइनस, ये किसका स्क्वायर है, नाइन एक्स स्क्वायर, ये किसका स्क्वायर हो सकता है, ये बेटा एक बात समझो, ये हमारा थ्री एक्स का स्क्वायर है, ये किसका स्क्वायर है, थ्री एक्स का स्क्वायर है। ओके, यहां समझ में आ रहा कि नहीं, ये थ्री एक्स स्क्वायर है और ये क्या है, टू ए क्या है यहाँ पे वन है, बी क्या है थ्री एक्स है, और यहाँ लगेगा प्लस, ये रखना, ये प्लस लिखा हुआ है, ये प्लस लिखा हुआ है। ओके डियर, तो ये हमारा बनेगा इक्वेशन। अब इसको अगर हम सॉल्व करें, है ना, इसको देखो तो ये किसका बना, ए स्क्वायर माइनस, क्योंकि यहाँ माइनस है, ये रहा हमारा बी, यानी बी इसका होल स्क्वायर, ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर। अगर तुम इसको ओपन करते हो ना, अगर तुम इसको डियर ओपन करते हो तो a square minus two a b plus b square, तो तुम देखोगे यही चीज लौट के आ रहा है तुम्हें, तुम देखोगे यही चीज लौट के आ रहा है, six x multi plus nine x square. तो क्या इसमें कोई डाउट है डियर, किसी को इसमें कोई डाउट है? Good evening, good evening, good evening everyone, ठीक है, इसमें कोई डाउट आया अभी तक किसी को? या गुड इवनिंग, ये समझ में आ गया ना, ये माइनस वाला था। तो मैं जल्दी से बताते करो, yes sir no sir, doubt है कि नहीं है, यस नो लिख दिया करो कि सर समझ में आ गया। भाई आज कोई बहुत कम लोग आए आज, कल से कम लोग आए आज आई थिंक, क्यों भाई कल से कम क्यों हो गए? ठीक है चलो कोई बात नहीं, हम इसे नेट का मिटाते हैं इसे ज़रा, अभी इन्हीं दोनों की ज़रूरत पड़ेगी, ये मिटा देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है कोई भी, इन फॉर्मूले की ज़रूरत रहती है हमेशा। ओके हाँ एक डाउट है, क्या डाउट है पूछो। मानस, आ, मानस मिश्रा, हाँ बताओ क्या डाउट है बेटा?
Manas I am waiting for your reply. बाकी लोग भैया बात थोड़ा दो मिनट के लिए बात अपने रोक दो जरा, मानस का डाउट पूछ लें, उसके बाद तुम बातें करते रहना। मानस ये डाउट है सर, एक डाउट है, क्या डाउट है बेटा? सर वन का स्क्वायर कैसे आया था? बेटा वन का स्क्वायर क्या होता है? अच्छा ये बात समझो, टू का स्क्वायर क्या होता है? Two multiply two that equal to four. One का स्क्वायर क्या होता है? One multiply one that equal to one. तो वन का स्क्वायर जो होता है वो वन के इक्वल होता है। तुम वन का क्यूब भी करोगे ना वो वन के इक्वल होगा। ओके डियर, तो वन का स्क्वायर तो वन ही के इक्वल होगा ना, वहाँ वन लिखा था तो वन का स्क्वायर लिख दिया हमने, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, ये सेवन में होगा I think. चलो चलो फोर्टी फोर देखते हैं इसे। फोर्थ में क्या है, four P square plus four P plus one, यानी कि किसका स्क्वायर है, टू का और पी का स्क्वायर है, प्लस ये वन का स्क्वायर है, ये वन का स्क्वायर तो है, ये क्या होगा टू, ये हमारा ए है, ए है टू पी, पूरा ए जो है वो टू पी है, मल्टीप्लाई बी और ये प्लस के साथ रहेगा, ठीक है ना। ये सिंपल वही फॉर्मूला हो गया, ये सिंपल वही फॉर्मूला हो गया। ये देखो ये टू ए बी, क्योंकि यहाँ पे ये ए है पूरा और ये बी है, तो यानी टू ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन गया। ओके क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आते हैं, ये समझ में आ गया ना, हम इन्हीं दोनों फॉर्मूला को यूज़ कर रहे हैं, इसलिए इन दोनों फॉर्मूला मिटा नहीं रहे हम, नॉर्मली ये दोनों फॉर्मूला यूज हो रहा है, इतने में कोई डाउट नहीं होगा किसी को भी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगर फिफ्थ की बात करें डियर, अच्छा तुम लोग भाई बहुत कम लोग हैं आज, मुझे नहीं पता समझ में आ रहा क्यों, सारा जूस खत्म हो गया एक ही दिन में। उम्मीद करते हैं और आ जाएंगे, ठीक है। अब अपने दोस्तों को बुला लो। चलो इसको देखते हैं, ये है टेन का स्क्वायर, हंड्रेड किसका स्क्वायर होता है, हंड्रेड होता है टेन का स्क्वायर, हंड्रेड होता है टेन का स्क्वायर, वन स्क्वायर is one, अभी बता चुके हैं। ये क्या है, ये है टू, ट्वेंटी क्या होता है, ट्वेंटी जो होता है ट्वेंटी ए वो होता है two multiply ten multiply A, यानी टेन ए ले सकते हैं एक साथ, है ना, तभी तो ट्वेंटी आता है, तो ये ट्वेंटी तो वैसे ही आता है, तो यहाँ ले सकते हैं टू मल्टीप्लाई टेन ए, ये रहा पूरा ए, मल्टीप्लाई वन प्लस वन, तो वन मल्टीप्लाई क्या हुआ, अगर हम इसको मल्टीप्लाई कर लें ये क्या आएगा, ट्वेंटी ए तो ही आएगा, तो ये वही बात आई। ओके डियर, तो मिला क्या हमें ये, ए प्लस बी का whole square. Question number fifth sir ten, हाँ यस यस डियर, टेन का होता है। आज मानस तुम्हारा कोई दोस्त नहीं आया, उस दिन आए थे तुम्हारे सारे दोस्त, सब गायब हो आज। आज लगता है सबको बताया नहीं तुम, ठीक है। चलो यहाँ तो कोई डाउट, ये आ गया हमारा फिफ्थ क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं ना। फिफ्थ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए मुझे लग रहा है। ये बहुत ईजी साइज है, इसको थोड़ा जल्दी करते हैं। ओके, ये है x square minus x plus one upon four. Now we come to this topic, ठीक है, ठीक है, ये देखते हैं आप यहाँ पे ध्यान से देखना बात को हमारे। अगर तुम्हें यहाँ बनाना तो कैसे बनाओगे, देखो ये है एक्स स्क्वायर, ये है एक्स, और ये किसका है, ये है, देखो फोर किसका स्क्वायर होता है, टू का, वन का स्क्वायर वन ही होता है, तो यही तो बना। तो यहाँ क्या होना चाहिए, टू ए बी, इस जगह पे क्या होना चाहिए, two A B dear, okay dear, ठीक है, यहाँ टू ए बी होना चाहिए, तो यहाँ टू ए बी होना चाहिए। तो हम लिखते हैं यहाँ पे भाई, तो अगर टू ए बी बोल रहा है तो टू ए बी लिख के देखते हैं। यहाँ लिखते हैं टू मल्टीप्लाई ए कितना है, ए है एक्स, बी कितना है वन अपॉन टू। अब एक बात समझो, two multiply x multiply one upon two, इसे अगर सॉल्व करें तो ये टू टू कैंसिल होकर बचता है एक्स, यहाँ सिर्फ एक्स है, हाँ सही है भाई, एकदम सही है। ये टू मल्टीप्लाई ए जो कि एक्स है, मल्टीप्लाई बी जो कि वन अपॉन टू है, प्लस बी स्क्वायर, यही फॉर्मूला होता है ना। इस वाले फॉर्मूले से देखें अगर two A square plus B square यहाँ लिखा हुआ है माइनस टू ए बी, तो ये माइनस टू ए बी है, तो यानी किसका फॉर्मूला हुआ, ये हुआ x minus one upon two का होल स्क्वायर। ये समझ में आ गया? ओके ओके, ये समझ में आ गया ना। चलो सेवन देख लें, क्वेश्चन नंबर सेवन आते हैं डियर। ये तो सिक्स था हमारा हो गया, अब सेवन करते हैं। किसी को डाउट है इसमें? अच्छा थोड़ा पीछे चलता है, किसी को डाउट है इसमें कोई? ओके डियर, ओके ना, चलो नो सर ना, ठीक ठीक, डाउट होगा तो बताना हमें, ठीक है ना, कहीं भी डाउट होगा हमें तुरंत बताना कि सर यहाँ डाउट है, ठीक है सर। चलो चलो ये था हमारा सिक्स्थ, अब हम कर रहे हैं सेवेंथ। सेवेंथ हमें कहता है, अच्छा अब सेवेंथ को ध्यान से देखना जरा, ये रहा ए, ये रहा एटीन, ये रहा सेवन नाइन, यही है ना? हाँ, अब ये हमारे पास सवाल है, इसे कैसे करेंगे ये कोई बताए। इस सवाल बड़ा अच्छा सवाल है हमारे पास। अगर तुम्हें बात समझो मेरी, ठीक है, तुम एक चीज़ समझाते हैं, तो तुम इस सवाल को ध्यान से देखो जरा, मैं चाहता हूँ सर सेवेंथ हार्ड है, नहीं हार्ड तो नहीं होता कुछ भी Maths में, बस सेवेंथ तुम्हें समझना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक है ना यार। अगर मैंने सवाल सही लिखा है, बुक क्यों रख देते हैं। अब देखो सेवेंथ कैसे करेंगे, हम सेवेंथ करेंगे इस तरह से। अब बात समझो, हम्म, थोड़ा ध्यान से सुनते रहना, मैं थोड़ी देर के लिए इसे मिटा देता हूँ ताकि मुझे इसकी जरूरत पड़ेगी। फॉर्मूला तो याद ही है तुम लोग को, फॉर्मूला तो याद ही है। अब ये बात सुनो, पहली बात, पहली बात समझो, अगर मैं लिखूं x square plus one upon x square, ठीक है, अब मैं इसको बता रहा हूं सिर्फ, इसके बाद समझो, ठीक। और जरा इसको ही बताओ, मैं x plus one upon x का होल स्क्वायर क्या होता है, x plus one upon x का होल स्क्वायर क्या होता है, और तो माइनस में रखना, माइनस में, क्योंकि यहाँ माइनस में है, क्योंकि यहाँ माइनस में है। X minus one upon x का होल स्क्वायर क्या होता है, कोई बताएगा मुझे कि x minus one upon x का होल स्क्वायर क्या होता है? मैं लिख देता हूँ कि शायद तुम लोगों को उसमें थोड़ा सा लिखने में समस्या हो सकती है, है ना। इसका होता है क्या, देखो, good evening, x square plus one upon x square मतलब whole square square minus two a b, यही तो होता है, यही तो होगा ना हमारे पास डियर। बात समझो, x square plus one upon x square minus two a b, ये कैंसिल हो जाता है, तो ये बचता क्या है, x square plus one upon x square minus two, यहाँ क्या बचता है माइनस टू, ये तो कैंसिल हो जाता है। अगर मुझे एक बात समझो, मैंने माइनस का क्यों बनाया है, मैं इसको समझा देता हूँ। माइनस इस बनाया कि यहाँ माइनस है, यहाँ माइनस है। अगर तुम x plus one upon x का होल स्क्वायर लिखोगे डियर, तो आएगा a square plus one upon x square plus two a b, और ये कैंसिल होके यहाँ बचेगा प्लस टू, ये कैंसिल होके बचेगा यहाँ पे प्लस टू, पर मुझे चाहिए माइनस टू क्योंकि यहाँ माइनस का फॉर्मूला है, इसलिए इसकी जरूरत नहीं है, इसको मैं हटा देता हूँ। अब मेरी एक बात समझो, इसको, इसको ध्यान से देखो और यहाँ ध्यान से देखो। अगर यहाँ माइनस टू होता, मेरे बात ध्यान सुनते रहना, हेलो मिथास, हेलो गिरिवन, अगर यहाँ पे डियर यहाँ माइनस टू होता तो ये x minus one upon x का होल स्क्वायर बन जाता, ये x minus one upon x का होल स्क्वायर बन जाता अगर यहाँ माइनस टू होता, यानी x square plus one upon x square, मैं अपने मन से माइनस टू लिख दिया, मैंने अपने मन से क्या लिख दिया माइनस टू, क्यों? क्योंकि अगर ये माइनस टू होता, ये मैंने बताया ना फॉर्मूले से आया है, तो ये क्या बन जाता, इसी को ओपन किया ना, इसको मैं इस फॉर्म में ले आता तुरंत ही, तो मैंने अपने मन से माइनस टू लिख दिया। अगर मैं अपने मन से कुछ माइनस कर रहा हूं किसी भी इक्वेशन में, अगर मैं देखो एक बात सुनो, टू माइनस टू कितना होता है, जीरो। यहाँ जीरो तो हमेशा होता है प्लस में, प्लस में जीरो हमेशा होता है। देखो मल्टीप्लाई में वन हमेशा होता है और प्लस में जीरो हमेशा होता है, क्योंकि एक बात सुनो, इस इक्वेशन में मैं जीरो प्लस कर दूं, क्या इस इक्वेशन में कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर मैं इस इक्वेशन में जीरो प्लस कर दूं तो कोई फर्क पड़ेगा? नो डियर, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। और जीरो की जगह पे मैं लिख रहा हूं टू माइनस टू, ठीक है। इस जीरो की जगह पे मैं लिख रहा हूं टू और माइनस टू। इस माइनस टू को मैं इधर ले आ रहा हूं क्योंकि मुझे ये इक्वेशन बनाना ऐसा, ये बात समझ में आ गई। अगर मैंने यहाँ माइनस टू लिखा है अपने मन से तो अब प्लस टू भी दूंगा, माइनस, क्योंकि माइनस टू और प्लस टू जीरो होता है। अब मुझे कोई एक बात बताओ, इसमें किसी को डाउट है इतनी बात में? अगर इतनी बात में तुम्हें कोई डाउट नहीं है तो मैं आगे बढ़ूं। हाँ एंजॉय करते रहना, हाँ विधान शादी वादी अच्छे से कर लेना, बताना, ओके ठीक है। हाँ ये तो यहाँ तो कोई डाउट है, वॉइस इज क्लियर? हाँ हाँ बातें कर लेना, थोड़ा सा ही बता दो। यस सर है, क्या डाउट है बताओ, क्या डाउट है बताओ। मैंने क्या किया है फिर से समझ लो, नोट करने की जरूरत नहीं है आ, आ, मानस, ये सारा वीडियो पड़ा रहेगा, अभी नोट मत करो, कॉपी पेन मत उठाओ, अभी सिर्फ इसको देखो, ये पूरा वीडियो तुम्हारा यूट्यूब में पड़ा रहेगा, ठीक है, यूट्यूब में है। जब तुम इस वीडियो को एक बार देख लेना, दोबारा तुम क्या करना उसको आके नोट कर लेना, आराम से बैठ के फिर नोट कर लेना, आराम से ये दोबारा देख लेना। अच्छा फिर समझा देते हैं, फिर समझा देते हैं एक बार, मगर नोट करने के लिए अभी मत देखो, क्योंकि नोट करोगे ना तो कंसंट्रेट नहीं कर पाओगे यहाँ पर, ठीक है। नोट तुम बाद में वीडियो पड़ा रहेगा तब देख लेना, ठीक है। समझ में नहीं आया फिर से समझाते हैं, हम तुम्हें फिर से समझाते हैं। मैंने ये बोला, बहुत ध्यान से सुनना, एक बार पहले बताओ, टू अगर कोई लिखा है और प्लस टू सेवन लिखा है, सेवन प्लस जीरो कितना होता है, सेवन ही होता है ना। सेवन प्लस जीरो क्या होता है, सेवन ही होता है। इससे कोई फर्क पड़ता नहीं हम लोग को। हाँ हम फिर से समझा रहे हैं, फिर से समझा रहे हैं, पूरी बात सुनो। सेवन प्लस जीरो क्या होता है, सेवन होता है, ठीक है। तुम्हें एक बात याद रखना, किसी भी इक्वेशन में, किसी भी इक्वेशन में हम सेम चीज से ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। सेम चीज, अगर मैं टू को ऐड कर रहा हूं तो टू से माइनस भी करना पड़ेगा, अगर मैं टू से माइनस कर रहा हूं तो टू से ऐड भी करना पड़ेगा। इससे इस इक्वेशन में कोई फर्क नहीं पड़ता, और ये रूल है, ऐसा हम कर सकते हैं, ये रूल है, ऐसा हम कर सकते हैं। पहले ये बात समझो कि हम एक ही इक्वेशन में, हाँ एक बात समझा रहे हैं, एक ही इक्वेशन में सेम चीज से सब्ट्रैक्ट और सेम चीज से ऐड कर सकते हैं डियर, उसी को ऐड उसी को सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, इससे इक्वेशन में कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसा रूल हम कर सकते हैं। तो ठीक है, अब हमें ऐड क्या करना है मुझे और क्यों करना है ये समझना है, ठीक है ना। पहले इतनी बात समझ में आ गया ना कि हम ऐड कर सकते हैं और फिर उसी को सब्ट्रैक्ट भी करना होगा। अगर मैंने प्लस टू किया है तो माइनस भी करना होगा, अगर माइनस टू किया है तो प्लस भी टू भी करना पड़ेगा, ठीक है ना। ये इस तरह से है जैसे हम लोग लिखते हैं ना स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड, जैसे हम लिखते हैं ना स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड, तो हम दोनों तरफ स्क्वायर कर सकते हैं, वैसे ही हम एडिशन और सब्ट्रैक्शन एक साथ इक्वेशन में कर सकते हैं। बात खत्म। अब पूरी बात समझते हैं फिर से। मैंने ये देखा, ये लिखा है x square plus one upon square, ठीक है। तो मैंने क्या किया, इसका होल स्क्वायर देखा, इसका होल स्क्वायर होता है a square plus b square, b square तो ये होगा ना, वन का स्क्वायर इज वन, वन का square is one minus two a b, there minus two a b, minus two a b, तो ये कट गया, ये क्या बचा, तो ये इसको ध्यान से देखो और इसे ध्यान से देखो, यहाँ से स्क्वायर है, यहाँ स्क्वायर है, यहाँ प्लस वन अपॉन स्क्वायर है, यहाँ प्लस वन अपॉन स्क्वायर है, यहाँ माइनस टू है, यहाँ माइनस टू नहीं है, यहाँ माइनस टू नहीं है। अगर यहाँ माइनस टू होता, अगर यहाँ माइनस टू होता, अगर मैं इसको ऐसे लिखूं s square plus one upon s square minus two, तो ये दोनों चीज एकदम सेम हो जाती, ये भी हो जाता है, ठीक है। तो इसको मैं लिख सकूंगा, फिर, फिर इसको मैं इस तरह लिख सकता, सिर्फ इसकी बात कर रहा हूँ, इतनी बात समझ में आई? सिर्फ यहाँ पर अगर यहाँ माइनस टू हम डाल देते तो हम इसको ऐसे लिख सकते थे। ये बात समझ में आई कि नहीं? ये बात समझ में आई क्लियर? हम स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं, अगर इतनी बात समझ में आ गई तो आगे बढ़ जाएंगे तुरंत ही, बहुत आसान है, बस इतना है। मेन टॉपिक हमें यही समझना है। अगर तुम ये समझ गए ना तो पूरा सवाल समझ गए। हमने माइनस टू किया, इतना याद कर लो, हमने खुद से डियर माइनस टू किया, ठीक है जी। अगर माइनस टू मैंने खुद से किया तो मैंने क्या बताया, हमें प्लस टू भी करना पड़ेगा। और बाकियों को ऐसे लिख लो, हम बाकी ऐसे लिख लेते हैं, हमें प्लस टू भी करना पड़ेगा, ठीक है। ये तो बोला हमने प्लस टू भी करना पड़ेगा, और ये, ये बन के ये बनेगा, इसको तो हमें ये बनाना है, इसको माइनस टू प्लस टू करके जीरो नहीं कर देना है, पहले तो माइनस टू प्लस टू करके जीरो कर दो। ये जो प्लस टू है मैं इसको यहाँ लिख लेता हूँ, क्यों लिख रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि सेवेंटी नाइन से तो ऐड होगा, ये तो इससे ऐड हो नहीं सकता, अट्ठा eighteen x minus one upon x, ये इससे तो ऐड हो नहीं सकता, तो इसको मैंने इधर लिख लिया, इसको मैंने इधर लिख लिया, ओके। अब एक बात सुनो, सेवेंटी नाइन प्लस टू कितना होता है, एट्टी वन, और यहाँ क्या है, x minus one upon x का whole square plus eighteen x minus one upon x. ये समझ में आ गया कि नहीं डियर? ये समझ में आ गया? हाँ अच्छी बात है, कम से फोर्टीन तो आए भाई, बाकी नहीं आते हैं ए बी सी, हमें लगा तो और आएंगे आज। चलो ठीक है जी, इतना समझ में आ गया ना डियर? जो आए बहुत हैं, जो नहीं आए वो भी ठीक है। मैं तुम लोगों का वेट कर रहा हूँ रिस्पॉन्स का, यस और नो, तो कि मैं इसके आगे तभी बढ़ूंगा।
ओके यस I think है ना, या तो समझ में आया नहीं आया। देखो माइनस टू अपने मन से डालें, इसको बना लिया x minus one upon x का होल स्क्वायर प्लस टू ये था वो मैं इधर ले आया, इसको ऐड करके एट्टी वन बना लिया, बाकी इसको ऐसे ही लिखा हूँ, बाकी इसको ऐसे ही लिखा हूँ। अब एक बात समझो मेरी डियर, एक बात समझो, एट्टी वन स्क्वायर होता है नाइन का, एट्टी वन स्क्वायर होता है नाइन का, ये हमारा यहाँ पर स्क्वायर है। एटीन को हम क्या ले सकते हैं, टू। अच्छा ये पूरा एक जगह पर है, ये पूरा एक जगह पे है, ठीक है। अगर ये समझ में नहीं आएगा इसका बताना हमें, ये पूरा एक जगह पे है, तो यानी ये रहा ए, ये पूरा ए है, मल्टीप्लाई नाइन, ये पूरा बी है, ये पूरा बी है। देखो ये पूरा ए, ए स्क्वायर प्लस टू, ये रहा टू, ये रहा ए मल्टीप्लाई बी और ये रहा बी का स्क्वायर। ये लाइन समझ में आई, ये लाइन समझ में आई, ठीक। तो आ, मैं इसको रब कर रहा हूँ ऊपर से, थोड़ा सा जगह चाहिए मुझे, नीचे जगह है, दिख रहा है? नो नो मतलब क्या है, डाउट है, नो समझ में। देखो हमने कहा है ये पूरा ए है, ये पूरा ए है, एक्स, अगर तुम ऐसे समझ नहीं पा रहे हो तो ऐसे समझो, ये पूरा ए है, x minus one upon x is whole square, ये a square plus two a b plus b square, nine is b, यहाँ पर इसकी जगह पे ए है और नाइन की जगह पे बी है। अगर मैं इसको एक बात समझो, इसको दूसरे तरीके से समझाऊं तुम्हें, तो x minus one upon x को मैंने माना ए, तो ये ए स्क्वायर प्लस ये है टू ए, इस जगह पे मैं बोल रहा हूँ कि ए है, ठीक है ना यार, कहाँ गया ये रहा, हाँ एक बार सुन लो जल्दी से, इस जगह पे ए है मान लेते हैं, इसकी जगह पे बी मान लेते हैं, तो ये ए नाइन बी है और प्लस बी स्क्वायर, ये इसी फॉर्मूले में है। इसको मैं सब समझाने के लिए लिख रहा हूँ, एग्जाम में ऐसा करने की जरूरत होती नहीं हमें, ठीक है। तो ये किसका फॉर्मूला बन गया, ये किसका फॉर्मूला बनता है, ये बनता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये बनता है ए प्लस बी का डियर होल स्क्वायर। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर हमारा क्या होगा, मैं इसको रब कर रहा हूँ ऊपर से, ऊपर से रब कर दिया हूँ, ठीक है ना। तो यानी ये रहा ए प्लस प्लस ये रहा हमारा बी और ये हो गया इसका होल स्क्वायर, ये इसका सॉल्यूशन है। इसको दोबारा तुम्हें देखने की जरूरत पड़ सकती है। हमने इसके कहा है ये हमारा, सॉरी ये ए है, ये हमारा ए है और ये हमारा नाइन हमारा बी है, ठीक है। तो ये तुम्हें हो सकता है दोबारा देखने की जरूरत पड़ जाए तो देख लेना, ठीक है। I think समझ में आ गया होगा।
नहीं आ रहा है, क्या समझ में नहीं आया डियर? इतना आसान तो है, समझाए तो फिर से समझा लेते हैं। देखो यहाँ तक समझ में तो आ गया होगा ना, इतना समझ में आ गया होगा, इतना समझ में आ गया होगा। ओके, अगर इतना समझ में आ गया है तो ये बात समझते हैं, हम फिर से करते हैं इसी को इसके आगे। अगर इतना समझ में आ गया है तो लिखो जरा let x minus one upon x equal to a, ठीक है, x minus one upon x equal to a, तो इसकी जगह पे लिख देते हैं a square plus eighteen a plus eighty one, eighty one square of nine, eighty one square of nine, ठीक है। इसे मैंने लेट इसलिए किया है ताकि तुम्हें समझ में आ सके। एट्टी वन स्क्वायर ऑफ नाइन यानी ये a square plus two multiply a multiply nine plus nine square, ये तो हुआ, ठीक है। यानी इसको मैं लिख सकता हूँ, ये, ये नाइन है, ये नाइन है, ठीक है, ये नाइन है और ये ए है, तो यानी ये ए प्लस, ये a plus two a b plus b square, a plus nine का होल स्क्वायर, ए प्लस नाइन का होल स्क्वायर बना। और ए को हमने क्या लेट किया था, एक जगह पे जो होता है वहाँ पुट कर दो, तो एक जगह पे है x minus one upon x plus nine का होल स्क्वायर, ये इसका आंसर है। दोबारा देख लेना, समझ में आ जाएगा कि नहीं आया होगा तो, ठीक है डियर, दोबारा देख लेना, जिसको समझ में नहीं आया होगा दोबारा देख लेगा, समझ में आ जाएगा। हम्म, चलो करते हैं एट, इसे दोबारा देख लेना, ये लॉजिकल यही है। Okay, eight, eighty one a square minus twenty five b square. अब कौन सा फॉर्मूला लगेगा, अब हम दूसरे फॉर्मूले पे आते हैं। एक फॉर्मूला हमारे पास और होता है, ध्यान रखना, x square minus y square, ये होता है एक्स माइनस वाई और एक्स प्लस वाई। देखो इस फॉर्मूले में एक बात ध्यान रखना, स्क्वायर वाला नेगेटिव होता है। अगर तुम ये फॉर्मूला देखते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो a square plus b square plus two a b, या a plus b a minus b का देखते हैं अगर ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो a square plus b square minus two a b. देखो स्क्वायर का जो टर्म है, स्क्वायर का टर्म जो है वो यहाँ पॉजिटिव है और यहाँ जिस पर स्क्वायर है, जिस पर स्क्वायर वो नेगेटिव है। तो मेन इस फॉर्मूले चीज़ यही होता है कि a square minus b square, यहाँ माइनस है और साथ में क्या है, स्क्वायर वाला टर्म है और यहाँ पॉजिटिव होता है, तो ये वही फॉर्मूला बनेगा eighty one square of nine, twenty five square of five, ये बन गया nine a minus five b, ये तो ना ए माइनस बी और ए प्लस बी, या x minus b, x minus y, x plus y, एक बार माइनस एक बार वाई। इसको तुम अगर ऐसे लिख दो एग्जाम में ना तो भी गलत नहीं है, दोनों फॉर्मूले एकदम सेम है, बात वही है, इन फॉर्मूले कोई गलती नहीं होती है। ठीक है डियर, एनी डाउट? अब नेट तुम तुम्हारा चला नहीं सकते डियर, अब वहाँ से हम क्या कर सकते हैं बेटा, नेट नहीं चल रहा, हमारा तो चल ही रहा है, बाकी तुमने देख लो। ओके डियर, ठीक है, चलो इसमें कोई डाउट है कि नहीं ये बताओ जल्दी से। ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये हो गया हमारा एट्थ, नाइन्थ कर लेते हैं। नाइन्थ क्या है, ये भी वैसा ही होगा, four x square minus one upon x का होल स्क्वायर, यानी four x minus one upon x एक ब्रैकेट में, दूसरे में four x plus one upon x दूसरे ब्रैकेट में, ये हो गया four x minus one upon x और four x plus one upon x है। कितने फॉर्मूले क्या, तीन ही फॉर्मूले तो बताए हम, देखा है तो तुम्हें तीन ही फॉर्मूले तो बताए हैं, कहाँ तीन से ज़्यादा फॉर्मूले बताए हैं। एक फॉर्मूला ये है, एक तुम्हारा ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, एक तुम्हारा ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, बस तीन ही फॉर्मूले बताए हैं तुम्हें, बहुत ज़्यादा फॉर्मूले कौन से बता दिए हैं। अब इतने फॉर्मूले तो तुम्हें पढ़ने पड़ेंगे भाई, अगले साल तुम लोग नाइन्थ में आ जाओगे, नेक्स्ट ईयर तुम लोग नाइन्थ में आ रहे हो, तब तुम्हें और फॉर्मूले मिलेंगे। तो भाई Maths ऐसा थोड़ी हो जाती है, पढ़ना पड़ता है और बहुत ईजी होती है, Maths सबसे ईजी सब्जेक्ट होता है। अगर तो हमसे पूछता है ना तो कहते हैं भैया math is one of the most easiest subject, क्योंकि मैथ में रूल चेंज नहीं होते, मैथ में कोई रूल चेंज नहीं होता है। ओके चलो इसको देखते हैं, one minus b minus c का होल स्क्वायर। ओके हाँ इजी है, ये भी वही है, ए स्क्वायर माइनस, ठीक है, तो फॉर्मूला भी बनेगा ए माइनस, सॉरी माइनस में है, और एक बार प्लस के साथ, एक बार माइनस के साथ। देखो ये रहा हमारा एक्स, ये रहा हमारा एक्स और ये पूरा रहा हमारा वाई। तो फॉर्मूला हमने क्या लिखा था, एक्स माइनस वाई, तो एक्स माइनस वाई ये पूरा, अच्छा माइनस जब भी लगता है तो ब्रैकेट लगता है, और एक बार एक्स प्लस वाई, तो ये रहा वन जो कि एक्स हमारा प्लस और ये हमारा वाई है, पूरा वाई है। तो जब इसको मैं ब्रैकेट, हाँ अगर मैं इसको ब्रैकेट ओपन करूँ, अंदर का ब्रैकेट, अंदर ब्रैकेट ओपन करूँ तो वन, ये माइनस बन जाएगा और ये माइनस माइनस क्या होता है, प्लस हो जाएगा। और यहाँ ब्रैकेट ओपन करूँ तो ये प्लस है तो इसके कारण कोई चेंज नहीं आएगा, तो ये इसका आंसर है, तो ये इसका डियर आंसर है। सर वन पे स्क्वायर क्यों है, कौन से सवाल पे? अब बताने के लिए डियर, मैं इस फॉर्म, इसको समझाने के लिए कि इस फॉर्म में है ये, ये वन का स्क्वायर जो लिखा है मैंने वो इस फॉर्म में, तो वन का स्क्वायर वन ही होता है, तो मैं इस फॉर्म में लाने के लिए कि वो A square S square S square minus Y square है, मैं उस फॉर्म में लाने के लिए इसको बताया हूँ और ये समझाने के लिए एक्स और वाई नीचे लिख दिया हूँ कि ये एक्स है और ये वाई है। ओके डियर, बस इसीलिए मैंने वन का स्क्वायर लिखा है और कोई रीज़न नहीं है, तुम इसको ना लिखो, तुम इसको ना लिखो, सीधे सॉल्व करो, तुम्हारा आंसर वही है, एग्जाम में वही मार्क्स मिलेगा, कोई चेंज नहीं होता है। वो तो सब समझाने के लिए डियर मैंने कर दिया है। चलो चलो इलेवेंथ, उम्मीद करें थे आज फिफ्टीन तक करेंगे। देखो आज एट थर्टी के ऊपर नहीं कर पाएँगे डियर, क्योंकि नाइन्थ वालों को छूट जाता है ना, कल भी नाइन्थ वालों का नहीं हुआ था, उनका बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ाते हैं मगर आधा घंटा ही पढ़ाएँगे उन्हें, पर उनको पढ़ाते रहते हैं वहाँ पे। तुम्हें भी पढ़ा ही रहे हैं अब तो। कोई बताएगा थ्री फोर्टी थ्री किसका स्क्वायर होता है? कोई मुझे बताएगा थ्री फोर्टी थ्री किसका स्क्वायर होता है? हाँ ठीक है डियर, थ्री फोर्टी थ्री किसका स्क्वायर होता है? हमें कोई बता सकता है थ्री फोर्टी थ्री किसका स्क्वायर है? कोई बताएगा बेटा? तो थ्री फोर्टी थ्री किसका स्क्वायर होता है डियर? वेरी गुड, सेवन का क्यूब होता है, स्क्वायर नहीं होता है। बहुत सही बात बोले। Three forty three is a cube of seven, वो किसी का स्क्वायर नहीं होता है, है ना, वो किसी का डियर स्क्वायर नहीं होता है। एटीन पॉइंट फाइव टू, अच्छा एक बात सुनो, थ्री फोर्टी थ्री किसी का स्क्वायर नहीं होता, एकदम बात सही करी। ये सेवन का क्यूब होता है, यानी seven multiply seven multiply seven, ये ये है, माइनस ये किसका होगा, ये क्या है, ये सेवन मल्टीप्लाई हमारा सिक्सटी फोर होता है, ये होता है ना, सही लिखिए नहीं, ये सही लिखिए गलत लिखे? नो सर <laughs> ये तो सेवन मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर कितना होता है, कोई बताएगा सेवन मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर कितना होता है?
जल्दी बताओ सेवन मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर कितना होता है? थोड़ा तुम लोग बताओ भैया, मैंने तुम लोग को ऐसे बस बैठाए रखना नहीं मतलब है ना मेरा। हेलो हेलो, हाँ हेलो सबको। सेवन मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर कितना होता है जल्दी बताओ जल्दी से। सेवन को भैया कैलकुलेटर है, इस हाथ में रखियो डियर, कैलकुलेटर है तो जल्दी बताओ my dear. Yes very good, four four eight होता है। ये मैंने वही चीज़ लिखा है। क्यों लिखा है? क्योंकि मुझे यहाँ से सेवन और यहाँ से सेवन कॉमन आएगा, तो एक सेवन बाहर आ गया। यहाँ क्या बचा? यहाँ बचा सेवन का स्क्वायर, या कह सकते हो तुम फोर्टी नाइन। यहाँ बचा सिक्सटी फोर एस स्क्वायर। तुम इसको तुम चाहे तो अभी के लिए फोर्टी नाइन लिख लो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हमने सिर्फ सेवन को कॉमन लिया, या सेवन का स्क्वायर लिख सकते लो, सेवन का स्क्वायर लिखो या फोर्टी नाइन लिखो, बात एक ही है। ये सेवन कॉमन लो, seven square minus sixty four square of eight, sixty four square of eight, sixty four square of eight, और ये एस स्क्वायर था इसलिए मैंने इसको एक साथ लिख लिया। अब मैं इसमें ये फॉर्मूला अप्लाई करूंगा, अब मैं ये फॉर्मूला अप्लाई करूंगा। सेवन को बाहर निकालूं, एक बार लिखेंगे सेवन ए माइनस बी और एक बार लिखेंगे ए प्लस बी, तो ये होगा। तो ध्यान रखना हमें कॉमन भी लेना पड़ सकता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ ऐसा ही होगा, ठीक है बेटा डियर, हमें कॉमन भी लेना पड़ सकता है, सिर्फ उसको देख के ऐसे नहीं सीधे आ जाएगा, ये बात ध्यान रखना। तो यहाँ हमने सेवन कॉमन लिया, तब ये बना फोर्टी नाइन और ये बना सिक्सटी फोर। सेवन कॉमन लेने, ये सेवन का स्क्वायर और ये एट का स्क्वायर, ठीक है। तो ए माइनस बी और ए प्लस बी, मैं इसको ए माइनस बी में लिख फॉर्म में लिख दूँ, हर बार A minus B A plus B बोलता हूँ, आदत है। A minus B and dear A plus B, ठीक है। चलो आगे देखें, ये था हमारा, अ, इलेवन और हमें करना है कौन सा ट्वेल्व। थोड़ा बहुत तुम लोग भी बताते रहो, हम तुम लोग से पूछते रहेंगे, तो कि मैं अब सारे सवाल करा दूं तो it's not a good thing ना। I think Shreyansh तुम्हारा, तुम थोड़ा पीछे चल रहे हो, थोड़ा आगे करो, तुम शायद पीछे देख रहे हो। चलो इस सवाल को देखते हैं। सिक्सटीन, सिक्सटीन किसका स्क्वायर होता है, कोई बताएगा मैं? सिक्सटीन किसका स्क्वायर होता है, जल्दी से बताओ। ओके डियर, नेटवर्क प्रॉब्लम है, बस थोड़ी देर और रुक जाओ, पाँच मिनट बस हम खत्म कर रहे हैं, पाँच दस मिनट में। सिक्सटीन किसका स्क्वायर आता है? यस, फोर का, तो ये फोर का स्क्वायर है, माइनस देखो थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, तो नाइन के यहाँ पे हमने लिखा थ्री का स्क्वायर, ठीक है, और ये साथ में ए प्लस बी का होल स्क्वायर था ही, यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर था और हमने ये लिखा, इसको एक साथ लिख लिया हमने थ्री ए प्लस बी पूरे का होल स्क्वायर, इस पूरे का होल स्क्वायर लिख लिया, क्योंकि ए प्लस बी पे स्क्वायर था और नाइन का नाइन होता है थ्री का स्क्वायर, ओके, तो इसको मैंने पूरा एक साथ कर लिया, हो गया डियर। अब ये बात सुनो, ये फॉर्मूला ये बन गया, पहले ये रहा ए लिखे माइनस ये पूरा बी के अंदर आता है तो थ्री ए प्लस बी, फिर ब्रैकेट लगा दिए, फिर उसके बाद ये ए रहा प्लस ये पूरा बी के अंदर आता है तो थ्री ए प्लस बी, ये हमारा बन गया। ठीक है, तो ये हमारा बन गया। इसे यहाँ पे ब्रैकेट थोड़ा ओपन कर लेंगे तो फोर, ये स्क्वायर नहीं है, सॉरी गलती से लिख दिया था, ये स्क्वायर नहीं है, three A minus three B, ये ब्रैकेट ओपन किया तो इससे मल्टीप्लाई हुआ तो माइनस थ्री ए और माइनस थ्री बी, यहाँ four three A plus three B, ये हमारा आंसर है, है ना डियर, ये हमारा आंसर है। कोई डाउट इसमें, किसी को कोई डाउट? ठीक है ना। अच्छा आगे पीछे हो सकता है, अगर ये टर्म आगे लिखा हो और ये पीछे लिखा हो तो आंसर में नहीं, अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं तो ये बात एक ही है, इसमें कोई अंतर नहीं आया। ठीक है, इसमें कोई अंतर नहीं आया, दोनों एक ही चीज़ है, ये दोनों चीज़ एक ही चीज़ है, दोनों सेम ही आंसर है। तो अगर ऐसे तुम आंसर पीछे देखो तो गलत कंफ्यूज मत होना कि आगे पीछे क्यों है, आगे पीछे कोई फर्क नहीं पड़ता है। याद रखना ब्रैकेट का मतलब होता है मल्टीप्लाई। अगर तुम लिखा है टू और ब्रैकेट में थ्री, इसका मतलब होता है two multiply three that equal to six, और हम लोग थ्री ब्रैकेट, इसका मतलब ये होता है three multiply two that equal to six, दोनों सिक्स ही आएगा, इसलिए कोई टेंशन मत देना आगे पीछे का। चलो करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन। चलो थर्टीन तक पहुंच गए। हम्म, thirteen, two x minus thirty two x के पावर फाइव। ओके, यहाँ क्या कर सकते हैं हम लोग? वाह ये सवाल सही है। देखो बात समझो, क्या क्या कॉमन आ सकता है, तो क्या क्या कॉमन आ सकता है, यहाँ टू कॉमन आ सकता है और एक्स, ये बचा वन, मैंने बताया था ना कॉमन लो, यहाँ पूरा ये बाहर आ गया, कुछ नहीं बचा तो वन बचा, माइनस ये बचा सिक्सटीन और ये एक्स की पावर फोर। देखो सिक्सटीन मल्टीप्लाई टू होता है थर्टी टू और एक्स की पावर फोर मल्टीप्लाई एक्स, इसका होता है एक्स की पावर फाइव, ऐड होता है ना, फोर प्लस वन ऐड हो जाता है ना, ये होता है four plus one that equal to five. ठीक है, इसको ऐसे लिख देता हूँ। तो यहाँ पाँच एक्स था तो एक एक्स बाहर आ गया, यहाँ कितना बचा, चार ही बचा, चार ही बचा ना। तो इसमें क्या होगा डियर, ये, ये किसका स्क्वायर होता है, फोर, हाँ देखो one minus four S square, इस पे स्क्वायर, ये किसका है, फोर का है और ये एस स्क्वायर का है। देखो ये बात समझो, एस स्क्वायर पर अगर स्क्वायर लगाते हैं तो ये बनता है two multiply two that's equal to S की पावर फोर, ठीक है ना। फॉर्मूला पता है ना तुम लोग को, ए की पावर एन एम, तो ए एन मल्टीप्लाई एम ये होता है ना। ये लॉ याद रखना, ये तुमने पावर में पढ़ा था लॉ, है ना, एक्सपोनेंट, पावर एंड एक्सपोनेंट में लॉ पढ़ा था तुमने, तो ये मल्टीप्लाई होता है, तो यानी इसको मैं लिख सकता हूँ इस फॉर्म में, तो ये मैंने वही लिखा है। और सिक्सटीन होता है फोर का स्क्वायर, सिक्सटीन होता है फोर का स्क्वायर, ओके डियर। और ये हो गया ए माइनस बी, उसके बाद ए प्लस बी, ये हो गया हमारा। ओह, एक सवाल और कर लेते हैं अगर तुम्हें कोई डाउट ना हो डियर। हम्म, हम चाहते थे कि फोर्टीन फिफ्टीन तक पहुंच ही जाएं, ठीक है। याद बात तुम लोग कर लेना, थोड़ा पढ़ लो। फोर्टीन बहुत आसान है, एक्स कॉमन लो, बचा क्या, hundred x minus one, sorry hundred square, hundred x square, तो एक्स ये होता है टेन का स्क्वायर और ये होता है एक्स स्क्वायर माइनस वन। इसको मैं एक साथ ले सकता हूँ टेन और एक्स पूरे पे होल स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, चाहे मैं वन का स्क्वायर लिखूँ या नहीं लिखूँ फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। तो ये किसका फॉर्मूला बन गया, एक बार ए माइनस बी और ए प्लस बी, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, A minus B plus B, ये ए है और ये बी रहा। यहां तक कोई डाउट है डियर, मुझे बताओ, यहां तक कोई डाउट है किसी को? मैं एक और सवाल करा दूं अभी कि कल कराऊं? अभी करा देता हूं ना एक सवाल, एक सवाल अभी और करा देता हूं, अभी हमारा टाइम है। यस सर, क्लियर नहीं आ रहा है, क्या क्लियर नहीं आ रहा सर? डियर क्लियर क्या नहीं आ रहा? एक्स बाहर क्यों लिखा? एक्स बाहर इसलिए कॉमन लिया बेटा ना। देखो यहाँ पे एक्स है, यहाँ एक्स का क्यूब है, एक्स क्यूब किसी का स्क्वायर नहीं होता, एक्स क्यूब किसी का स्क्वायर नहीं होता, तो मैंने एक्स को कॉमन ले लिया। एक्स क्यूब किसी का स्क्वायर नहीं होता तो एक्स कॉमन ले लिया, यहाँ स्क्वायर बचा, एक्स स्क्वायर भैया एक्स का ही तो स्क्वायर होता है, एक्स स्क्वायर एक्स का स्क्वायर होता है, और यहाँ वन बचा, इसलिए एक्स को कॉमन अगर आ सकता है तो कॉमन ले लो, क्योंकि हमें स्क्वायर बनाना है, इस बात को देखना है, हमें इस बात को दिमाग में रखना है बेटा कि हमें स्क्वायर बनाना है, क्या बनाना है, स्क्वायर बनाना है। तो किसी के स्क्वायर बने इस तरह से हम कॉमन लेते हैं, इस तरह से हमें कॉमन लेना पड़ेगा। अब कोई डाउट नहीं, इसमें कोई डाउट है कि नहीं?
भाई बाकी लोग भी देख लिया करो यार वीडियो वीडियो, पता नहीं देखते हो नहीं। ओके डियर, लास्ट सवाल और कर लें, फिफ्टीन। चलो फिफ्टीन एक आखिरी सवाल कर लेते हैं, बस आज के लिए बहुत हो गया। ये फिफ्टीन सवाल ध्यान से देखना, ये आखिरी सवाल है मगर है अच्छा सवाल, अब बात समझो मेरी। ओके डियर, ये आखिरी सवाल कर लेते हैं, बस ये आखिरी सवाल है। ए माइनस बी का होल स्क्वायर में ए क्या होता है पॉजिटिव, बी क्या होता है positive, minus two A B होता है। ए माइनस बी का होल स्क्वायर में ए पॉजिटिव होता है, बी पॉजिटिव होता है, माइनस टू ए बी होता है। ये समझ में आया ना, इतनी बात समझ में आई कि नहीं? ठीक है, तो ये बात समझो, इसलिए यहाँ ए जो स्क्वायर में है, जो कि स्क्वायर में है ए, वो नेगेटिव है। यहाँ बी, यहाँ पे, यहाँ पर भी बी नेगेटिव है, माइनस बी स्क्वायर लिखा है। क्या लिखा है? माइनस बी स्क्वायर। मगर ए प्लस बी का होल स्क्वायर में बी स्क्वायर हमेशा प्लस होता है या ए स्क्वायर भी प्लस होता है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, ए माइनस कॉमन ले रहा हूँ। क्या कॉमन लिया? माइनस। तो ये बचा A square minus two A B plus B square. ये बात समझ में आई? माइनस क्यों कॉमन लिया? ताकि जैसे माइनस कॉमन लिया, मैंने कल बताया था, अगर तुम लोग कल का वीडियो देखे होगे, कल बताया था माइनस कॉमन लेते ही ये प्लस बन गया, ये प्लस माइनस बन गया और ये माइनस प्लस बन गया। अब ये किसका फॉर्मूला है? ये यही तो है, ये सेम फॉर्मूला तो लिखा है। तो ये हो गया बेटा, ये बात समझ में आ गई? ये सेम फॉर्मूला तो लिखा है, हमने लिख दिया। हमने माइनस कॉमन लिया ताकि ये, ये माइनस प्लस बन जाए, ये प्लस माइनस बन जाए। जैसे माइनस कॉमन लिया ये सब चेंज हो गया, ये बन गया हमारा प्लस, ये माइनस बन गया, ये वाला प्लस माइनस बन गया और ये माइनस प्लस बन गया। हमारा मेन काम था माइनस कॉमन लेना ताकि प्लस बी स्क्वायर मिले और ए स्क्वायर मिले। यहाँ माइनस मिल रहा है प्लस मिल रहा है हमें नहीं पता। अच्छा, इंडिया वाला न्यूजीलैंड मैच बाद में देख लेना। अब यहाँ पर मैं इसको ये वाला फॉर्मूला लगाऊंगा। यहाँ फॉर्मूला कैसे लगेगा? देखो वन का स्क्वायर, वन किसका होता है? वन का स्क्वायर ही तो होता है। देखो ए माइनस ये लिखा, अब एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, ये पूरा एक टर्म है, ये पूरा ए है, और दूसरे ब्रैकेट में ए प्लस बी। इस ब्रैकेट को ओपन करूं, अगर इस अंदर ब्रैकेट को ओपन करूं तो ये माइनस बन जाएगा और ये माइनस क्या बन जाएगा? प्लस। ओके डियर, ये माइनस क्या बन जाएगा? प्लस। और इसे ओपन करूं तो यहां तो प्लस है तो कोई सिंबल में चेंज नहीं आएगा, ये प्लस है इसलिए कोई सिंबल चेंज नहीं आएगा, ये माइनस है इसलिए सिंबल चेंज आएगा। इसमें कोई डाउट है? ये लास्ट सवाल बता दो, इसमें कोई डाउट है? बस ये लास्ट है डियर।
भाई बहन बाद में कर लेना, बातें कर लेना, तुम्हें टाइम देंगे। अगर तुम्हें बातें ही करना है तो मेरी बात समझो, जितने लोग बातें करने सिर्फ आए हैं, इसके बाद जस्ट दस मिनट बाद नाइन्थ का आएगा, ठीक है। सुनो बात समझो, इसके बाद भी नाइन्थ का बैच करेंगे, ठीक है डियर, नाइन्थ के बैच करूंगा, उसमें आ जाना, आराम से तुम लोग बातें करना, नाइन्थ वाले लोग पढ़ाते रहेंगे। अगले साल तुम्हें वैसे नाइन्थ आना ही है, ठीक है, अगले साल तुम्हें नाइन्थ में आना ही है, अभी जो सिर्फ बातें करने आए थे नाइन्थ के बैच में आ जाना थोड़ी देर में, पाँच दस मिनट बाद सिर्फ नाइन्थ के बैच स्टार्ट कर देंगे। वहाँ ज़्यादा लोग आते भी नहीं हैं, नाइन्थ वाले बैच में चार पाँच उसके ऊपर कभी नहीं आते हैं। आराम से तुम लोग बातें करना, हमें भी ठीक लगेगा कि कोई आ रहा है। चलो मिलते हैं कल, ठीक है, सेम टाइमिंग। नहीं नाइन्थ के बैच बस दस मिनट में स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है बेटा। चलो बाय, thank you. कल आना सब लोग, आगे करेंगे, आगे करेंगे, ठीक है ना डियर। चलो हम बस थोड़ी देर बाद नाइन्थ के बाद स्टार्ट कर रहे हैं, दस मिनट बाद या हम नाइन्थ के बाद स्टार्ट करेंगे, वहाँ ज़्यादा लोग आते भी नहीं है। कल सेम टाइमिंग, ठीक है, वहाँ हम ध्यान भी देंगे तुम क्या लिख रहे हो। चलो बाय, चलो टेक केयर। हाँ बेटा कल आ, फिर सेम टाइमिंग, कल भी सेम टाइमिंग, ठीक है ना डियर। चलो।